नमस्कार दोस्तों, अब हम बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए क्या ग्रह कह रहे हैं इस वर्ष और क्या आपका मिथुन राशि का क्या राशिफल निकलता, वार्षिक राशिफल, वह हम देख लेते हैं। तो मिथुन राशि का जो स्वामी होता है वह होता है बुध, और बुध जो रहते हैं दो राशियों के स्वामी रहते हैं, कन्या और मिथुन। तो हम यहाँ पर मिथुन राशि की बात कर रहे हैं क्योंकि वर्तमान में जो है मिथुन राशि पर शनि की अढ़ैया चल रही थी और वह इस वर्ष यानी 2022 में समाप्त हो जाएगी। तो जो भी आपने परेशानियां अभी तक झेली हैं वह सारी परेशानियां आपकी दूर होंगी। तो जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ Mukta Dixit astrologer. चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करी कीजिए। इसके साथ ही आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, share market से संबंधित एस्ट्रोलॉजी के कार्य हमारे कार्यालय से परामर्श पर संपर्क कर सकते हैं। और बहुत से लोग जुड़े हुए हैं हमसे, आप सभी को इसी वीडियो के माध्यम से बहुत बहुत धन्यवाद है। और अब हम देखेंगे कि आपका राशिफल क्या कहता है, क्योंकि राशिफल से हम अपना भविष्य जानते हैं कि आखिर भविष्य में क्या छुपा है और भविष्य को जानने की जिज्ञासा हर व्यक्ति में रहती है। तो अब हम देखेंगे कि मिथुन राशि वालों के लिए आखिर यह वर्ष कैसा रहेगा। तो सबसे पहले मिथुन राशि वालों के लिए जो है जनवरी से लेकर अप्रैल तक का समय पुनः कष्टकारी रह सकता है। कुछ परेशानियां आपको उठानी पड़ सकती हैं, कार से संबंधित, व्यापार से संबंधित, अनबन से संबंधित किसी भी प्रकार की। लेकिन अट्ठा अट्ठाईस अप्रैल के बाद से आपको शनि की जो अढ़ैया चल रही है, इससे आपकी जो राशि है वह मुक्त हो रही है और इस मुक्ति के प्रभाव से जो है आपको थोड़ी शांति महसूस होगी। अभी तक आपने जो कष्ट परेशानियां उठाई हैं उनसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो मिथुन राशि वालों के लिए अब दूसरे ग्रह भी क्या कहते हैं यह देखना भी जरूरी है। तो गोचर में जो है शनि अपनी मकर राशि को छोड़ करके कुंभ राशि में 28 अप्रैल से प्रवेश करेंगे। तो शनि के प्रभाव से पुनः कार्य जो आपका पराक्रम है इसमें कुछ आपको कमी महसूस हो सकती है। आय में, आय से संबंधित कुछ परेशानियां आपको उठानी पड़ सकती हैं, लेकिन गुरु ग्रह जो हैं शनि के अशुभ प्रभावों को दूर करेंगे और जो है कार्य व्यापार हर क्षेत्र में आपको सफलता प्रदान करेंगे। धन धान्य मान सम्मान इसकी सारी जो है वृद्धि गुरुदेव करेंगे, धन के अच्छे योग बनावेंगे और गुरु के प्रभाव से आपके मन चाहे कार्यों में सिद्धि होगी। ऋण रोग और शत्रुओं से आपको मुक्ति मिलेगी। अब इसके बाद हम देखते हैं कि राहु केतु आपके लिए क्या काम कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, राहु केतु वर्तमान में वृषभ और वृश्चिक राशि में इनका गोचर चल रहा है, लेकिन 11 अप्रैल के बाद से राहु और केतु जो है मेष और तुला राशि में इनका गोचर चलेगा। तो इसके प्रभाव से जब लाभ में जो है लाभ में राहु आ जाएगा और तुला राशि में केतु रहेंगे तो इनके प्रभाव से आपको अचानक लाभ के योग तो बनेंगे और छोटे लोगों से भी जो है आपको विशेष लाभ के योग बनेंगे। लेकिन कोई ऐसा काम ना करें जिससे कि आपको कष्ट परेशानियां उठानी पड़ सकती हैं, लड़ाई झगड़े बंधन का भय हो सकता है। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए जो भी आप काम करें उसको अनुशासन में रहकर ही करें, नहीं तो आपको परेशानी उठानी पड़ सकती है। राहु केतु जो हैं संतान से संतान का सुख भी प्रदान करते हैं, सफलता भी प्रदान करते हैं, लेकिन इनका अचानक परिवर्तन का स्वभाव है, व्यक्ति को अचानक जो है अशुभ फल भी प्रदान कर देते हैं। तो संतान से संबंधित कुछ परेशानियां भी आपको उठानी पड़ सकती हैं। इसके साथ जो है भाग्य में दृष्टि पड़ रही है तो आपके अचानक भाग्य की वृद्धि भी होगी। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से जो है इस वर्ष राहु और केतु भी आपको शुभ फल प्रदान करेंगे। लेकिन जो है आप, आपके लिए 11 अप्रैल के बाद से जो है शुभ फलों में विशेष वृद्धि होगी और इसके प्रभाव से धन संपत्ति की वृद्धि होगी और आपके जो नेत्र रोग, उदर रोग संबंधी रोग चल रहे थे इनसे आपको मुक्ति मिल सकती है और जो आपको असफलताएं लगी रहीं वे सारी दूर होंगी। अब हम देखेंगे कि विद्यार्थियों के लिए यह वर्ष कैसा रह सकता है। तो विद्यार्थियों के लिए कठिन वर्ष रहेगा, परिश्रम की अधिक आवश्यकता पड़ेगी आपको, क्योंकि राहु का गोचर पंचम भाव में हो रहा है। इसीलिए जो विद्यार्थी अच्छी मेहनत करेंगे उन्हें अवश्य ही सफलता की प्राप्ति होगी और जो व्यक्ति अपना समय खोता है वह आने वाले भाग्य में कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता, आने वाले समय में कुछ भी नहीं कर सकता। भाग्य तो अपना साथ देता है, लेकिन हमारे शास्त्रों में एक बात भी कही है कि देव देव आलसी पुकारा। जो व्यक्ति आलसी रहते हैं वह अपने कर्म को न कर कर केवल भगवान और ईश्वर पुकारते हैं, तो ऐसे लोगों की ईश्वर मदद जो है भगवान भी नहीं करते। हमें अपना कर्म जरूर करना चाहिए और फल भगवान के हाथ में रहता है। तो कर्म प्रधान है, इसीलिए कर्म सबके लिए ही ज़रूरी है। तो कर्म करेंगे तो आपको सुफल की प्राप्ति होगी। महिलाएं जो हैं कष्ट से बरा, भरा जो आपके लिए वर्ष रह सकता है, इसीलिए जो है कुछ धैर्य धारण करेंगी तो हर क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। कहा जाता है कि एक मूक जो रहती है हजार बला को टालती है। तो ये छोटी सी पंक्तियां हैं लेकिन जीवन को संवार देती हैं। जी हाँ दोस्तों, यह था आपका मिथुन राशि का राशिफल। अब इसलिए ग्रह, ग्रह शांति के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले शांति के उपाय भी मैं बताऊंगी। आप शनिवार के दिन जो है सरसों के तेल का दीपक पीपल के पेड़ के नीचे जला सकते हैं। इससे शनि के जो भी प्रभाव हैं राहु केतु के, वह शांत होंगे और राहु केतु के मंत्रों का जाप कर सकते हैं। ओम रम राहवे नमः, ओम कैम केतवे नमः, कम से कम ग्यारह ग्यारह बार हम पूजन स्थल पर बैठ कर के जाप कर सकते हैं। और इसके साथ यदि हम एक हरा हकीक का पत्थर या ऑनेक्स पहन लेते हैं तो इससे राशि को पावर मिलता है और यह आपके लिए अच्छा फल प्रदान करेगी। तो जी हाँ दोस्तों, यह था आपका मिथुन राशि का राशिफल। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।